इस स्ट्रेटजी से ये ऑप्शन जो था, ठीक है, ये बैंक निफ्टी का है, बयालीस हज़ार आठ सौ का कॉल जो था, इस स्ट्रेटजी में ये अट्ठासी रुपये से चार रुपये तक आया है। और अगर हम एक लॉट में ट्रेड कर रहे हैं बैंक निफ्टी के, ठीक है, और हमने लगभग एक सौ पच्चीस रुपये यहाँ पे बाई चांस अगर मार्केट इसके ऊपर निकलती है और पंद्रह मिनट, ठीक है, पंद्रह मिनट इसके ऊपर सस्टेन कर जाती है, जो आपने स्ट्राइक प्राइस चूज कर रखा है इसके ऊपर पंद्रह मिनट सस्टेन कर रखी है, करती है, तो उस वाले लैग को। Hello everyone, this is Rajan. Well guys, इस वीडियो में हम एक Option Selling Strategy के बारे में जानने वाले हैं, यानी एक short Strangle strategy के बारे में जानने वाले हैं कि उस स्ट्रेटजी को आप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हो। ये स्ट्रेटजी उन ट्रेडर्स के लिए है जो option Buying के रिस्क को नहीं ले सकते, ठीक है, और जो एक सिक्योर ट्रेड लेना चाहते हैं उनके लिए ये स्ट्रेटजी है। बेसिकली इसमें हम एक शॉर्ट स्ट्रैंगल क्रिएट करेंगे, लेकिन वो शॉर्ट स्ट्रैंगल किस तरीके से क्रिएट करना है, कब क्रिएट करना है, मार्जिन कितना लगेगा, यानी आपका पैसा कितना लगने वाला है जब आप इस स्ट्रेटजी को यूज़ करो यूज़ करोगे, स्टॉप लॉस क्या रखना चाहिए आपको, टारगेट क्या रखना है आपको, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हो सकता है थोड़ी सी वीडियो लंबी हो, लेकिन काफ़ी इंफॉर्मेटिव होने वाली है। जो लोग भी ऑप्शन सेलिंग करते हैं और ख़ासतौर पे अभी नए नए ट्राई कर रहे हैं, स्टार्ट करना चाहते हैं ऑप्शन सेलिंग को, ठीक है, तो वो इस वीडियो को ज़रूर देख सकते हैं। तो अगर मैं बात करूँ तो इस स्ट्रेटजी से ये ऑप्शन जो था, ठीक है, ये बैंक निफ्टी का है, बयालीस हज़ार आठ सौ का कॉल जो था, इस स्ट्रेटजी में ये अट्ठासी रुपये से चार रुपये तक आया है। और दूसरा, क्योंकि शॉर्ट स्ट्रैंगल में हम कॉल और पुट दोनों को सेल करते हैं, और दूसरी तरफ ये हमारा पुट था जिसकी वैल्यू लगभग पिचहत्तर रुपये के आसपास थी और पिचहत्तर से ये लगभग तीन रुपये के आसपास आया। तो मोटा मोटा अगर आप देखोगे तो लगभग एक सौ चालीस रुपये का प्रीमियम आप कलेक्ट करते हो। एक सौ चालीस रुपये का प्रीमियम मतलब कि एक सौ चालीस मल्टीप्लाई अगर आप एक एक लॉट में ही ट्रेड करते हो तो लगभग आपका दो हज़ार बाईस सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट ईजिली बन सकता है इस स्ट्रेटजी से, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है वो भी हम इसमें समझने वाले हैं। ये स्ट्रेटजी कब अप्लाई करनी है ये भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले चलते हैं हम बैंक निफ्टी के चार्ट पे, ठीक है। ये स्ट्रेटजी आपको जो है अप्लाई कब करनी है या किस दिन आपको जो है इस स्ट्रेटजी का यूज़ करना है। तो जनरली ये स्ट्रेटजी आपको, क्योंकि आप इंट्राडे में इस स्ट्रेटजी का यूज़ कर रहे हो, तो अगर एक्सपायरी का दिन है तो उस दिन ज़बरदस्त आपको मूवमेंट मिल सकती है, ज़बरदस्त आपको प्रॉफिट बन सकता है। देखो ये बैंक निफ्टी का चार्ट है, आज बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है और मार्केट ने उसी तरीके से मूवमेंट किया, इसलिए मैंने सोचा कि इस स्ट्रेटजी को आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है, ठीक है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, देखो ये हमारा मार्केट है तीस तीस अक्टूबर का, ठीक है, तीस अक्टूबर का। यहाँ से अगर मैं आपको दिखाऊं तो मार्केट यहाँ से, ठीक है, यहाँ से ये ऊपर की तरफ था तीस अक्टूबर का, और ये हमारा चार्ट है, ये हमारा चार्ट है इकतीस अक्टूबर का, ठीक है। इकतीस अक्टूबर को मार्केट ने यहाँ कहीं रेजिस्टेंस बनाया, यहाँ कहीं सपोर्ट बनाया, यहाँ कहीं रेजिस्टेंस बनाया एंड सेल ऑफ आके यहाँ पे हो गया। और ये आज का मार्केट है, ओपनिंग यहाँ पे हुई है। इस स्ट्रेटजी का आपको तब यूज़ करना है जब मार्केट में नीचे की तरफ कोई सपोर्ट क्रिएट किया हो, मार्केट ने ऊपर की तरफ कोई रेजिस्टेंस क्रिएट किया हो, और मार्केट की जो क्लोजिंग हो कहीं ना कहीं उसके बीचों बीच हो, लगभग बीचों बीच, ये जो ये जो important resistance and support area है मार्केट में, उसके लगभग बीचों बीच जहाँ भी मार्केट क्लोजिंग करती है तो उस दिन आप इस स्ट्रेटजी को यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ अगर एक्सपायरी का दिन है तब इस स्ट्रेटजी से आपकी जो प्रोबेबिलिटी है विनिंग रेशियो वो बढ़ जाती है। देखो ऑप्शन सेलिंग में पैसे तभी बनते हैं जब आपका थीटा डीके जो होता है वो फास्ट होता है, और एक्सपायरी के दिन थीटा डीके जो होता है सबसे फास्ट होता है। लेकिन पूरी लंबी पूरी एंड तक एक्सपायरी में रखना है इसको ट्रेड को नहीं, तब आप इसमें ट्रैप भी हो सकते हो। तो सारी चीज़ें हम समझेंगे। तो पहला पॉइंट तो हो गया कि अगर मार्केट में कुछ इस तरह का सिनेरियो बना हो, यानी मार्केट ने प्रीवियस कहीं एक सपोर्ट बनाया हो, ऊपर कहीं एक रेजिस्टेंस बनाया हो, नीचे एक सपोर्ट बनाया हो और उसकी क्लोजिंग कहीं बीचों बीच हो, यानी ओपनिंग जो है नेक्स्ट डे एक्सपायरी के दिन अगर बीचों बीच हो रही है किसी इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच, उस दिन आप इस ट्रेड को अप्लाई कर सकते हो। अब सबसे इंपॉर्टेंट है स्ट्राइक प्राइस चूज़ करना है, एंड then हम देखेंगे मार्जिन कितना लगता है। तो स्ट्राइक प्राइस आपको चूज़ करने के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ और ये कैंडल जो हमारी मॉर्निंग की, देखो जिस दिन मार्केट एक्सपायरी के दिन जब भी मार्केट ओपन होगी, मार्केट मॉर्निंग में एक स्विंग हाई एक स्विंग लो बनेगा। तो नीचे एक स्विंग लो बनाया मार्केट ने, ओपन होते ही एक स्विंग हाई बनाया। तो इसके जो नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस होंगे वो आपको जो है सिलेक्ट करने हैं। जैसे यहाँ पे अगर मैं स्ट्राइक प्राइस की बात करूँ तो हमारा है बयालीस हज़ार आठ सौ और इसके नीचे जो हमारा नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस है वो है बयालीस हज़ार छः सौ। देखो ऑप्शन सेलिंग में जिस तरह का आप रिस्क रखो, रखोगे उस तरह का आपका रिवॉर्ड मिलेगा। इसमें जो रिस्क रखना है, ठीक है, रिस्क की भी हम बात करेंगे किस तरीके से आपको रिस्क डिफाइन करना है। ये थोड़ा सा high risk high reward trade होगा। इससे एक सिंपल और स्ट्रेटजी है जिसमें मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो हमारा पहला स्ट्राइक प्राइस जो हमें कॉल सेल करना है वो है बयालीस हज़ार आठ सौ और जो हमें पुट सेल करना है वो है बयालीस हज़ार छः सौ, ठीक है। तो इसका हम स्ट्राइक प्राइस हम ऐड कर लेते हैं, जो कि मैंने यहाँ पे पहले ही ऐड कर रखा है। अगर आप यहाँ पे देख पाओ तो यहाँ पे मैंने बयालीस हज़ार आठ सौ का कॉल ऐड कर रखा है, ठीक है, और यहाँ पे बयालीस हज़ार छः सौ का पुट ऐड कर रखा है। तो इन दोनों को हमें सेल करना है। अब अगर हम चार्ट पे देखें तो हमें जो ट्रेड लेना है वो नौ तीस के आसपास लेना है। नौ तीस की कैंडल है हमारी ये, ठीक है, नौ तीस के आसपास की कैंडल ये है, जब मार्केट ने एक स्विंग हाई एंड एक स्विंग लो बना दिया है, उसके बीचों बीच मार्केट ट्रेड कर रहा है नौ तीस के आसपास, तब हमें इस ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है। यानी नौ तीस पे हमें कॉल एंड पुट को सेल करना है। तो हम तो नौ बज के तीस मिनट पे जो हमारी कैंडल है, ठीक है, बयालीस हज़ार आठ सौ की कॉल नौ बज के तीस मिनट पे ये वाली कैंडल है, ग्रीन वाली कैंडल है, ठीक है, और इस समय जो इसका प्राइस चल रहा है लगभग एटी रुपीज़ के आसपास, ये आपको ध्यान रखना है, एटी रुपीज़ के आसपास इसका प्राइस चल रहा है। और उसी टाइम जो हमारे पुट है, ठीक है, नौ बज के तीस मिनट पे ये वाली कैंडल है हमारी, ठीक है, मैं कैंडल बता देता हूँ, ये वाली कैंडल है हमारी, रेड कलर की कैंडल है, ठीक है, नौ तीस की कैंडल। और इस टाइम जो प्राइस चल रहा है इस ऑप्शन का, वो प्राइस चल रहा है लगभग सत्तर रुपये के आसपास। तो वो हमारा अस्सी था, ठीक है, कॉल का प्राइस अस्सी था और ये हमारा सत्तर था। टोटल मिला के हमारा जो प्रीमियम कलेक्ट हुआ वो हुआ एक सौ पचास रुपये, यानी एक सौ पचास रुपये का ऑप्शन जो है आप सेल कर रहे हो दोनों को मिला के, ठीक है। अस्सी रुपये का पुट कॉल सेल कर रहे थे एंड सत्तर रुपये का पुट सेल कर रहे हो, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये तो हमारी होगी एंट्री की बात है, आपने एंट्री ले ली। अब देखो एग्जिट जो है आपको किस तरीके से करना है वो समझ लो।
जो भी प्रीमियम आप सेल किए हो, जैसे अस्सी एंड सत्तर का सेल किए हो, ठीक है, अस्सी एंड सत्तर का आप सेल किए हो, तो जब ये प्रीमियम दस दस रुपये के नीचे आ जाएंगे, देखो दो सिनेरियो में आप एग्जिट कर सकते हो। पहले मैं एग्जिट बता देता हूँ, फिर स्टॉप लॉस एंड टारगेट की बात करेंगे, ठीक है। ये टारगेट और एग्जिट की हम बात कर लेते हैं। अगर दोनों प्रीमियम दस रुपये के नीचे आ जाते हैं, वहाँ पे आप एग्जिट कर जाओगे, या फिर दो बजे तक जो भी प्रीमियम आपका बन रहा हो, ठीक है, दो बजे के आसपास, two P M two P M के आसपास तक जो भी प्रीमियम आपका बन रहा हो, आपने सत्तर अस्सी रुपये में सेल किया, हो सकता है बीस पंद्रह रुपये चल रहा हो, जो भी चल रहा हो, उस टाइम आप इस चीज़ को एग्जिट कर दोगे। क्यों दो बजे के आसपास एग्जिट करना है? क्योंकि दो बजे के बाद कई बार ऐसा होता है कि मार्केट एक डायरेक्शनल मूवमेंट स्टार्ट कर जाती है। उस टाइम जो सबसे बड़ा दुश्मन जो है एक ऑप्शन सेलर का, वो है गामा, ठीक है। तो गामा के कारण क्या होता है, जो छोटे छोटे जो ऑप्शंस होते हैं नौ रुपये, दस रुपये, आठ रुपये के, वो बहुत तेज़ी से भागते हैं। तो अगर आपने किसी ऑप्शन को सेल कर रखा है और वो इस स्पीड से बढ़ेगा, तो जो भी आपने दिन भर में कमाया है वो भी आप मार्केट को दे जाओगे। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि दो बजे तक आपको अपनी पोजीशन से एग्जिट कर जाना है, ठीक है। तो दो बजे के आसपास जो हमारी पोजीशन है, दो बजे के आसपास, ठीक है, दो बजे के आसपास हमारी पोजीशन यहाँ पे कहीं है, लगभग बारह तेरह रुपये के आसपास ये है हमारी, एंड यह हमारी है लगभग दो बजे के आसपास बारह रुपये के आसपास। तो बारह बारह रुपये के आसपास हम इसमें एग्जिट कर रहे हैं, यानी चौबीस रुपये का प्रीमियम जो है हमने टोटल हमने एक सौ पचास में इसको सेल किया था, ठीक है से, और लगभग बारह बारह चौबीस चौबीस रुपये या पच्चीस पच्चीस रुपये जो प्रीमियम है तब हम इससे एग्जिट करके, तो लगभग एक सौ पच्चीस पॉइंट का हमें यहाँ पे प्रॉफिट बना। अब एक सौ पच्चीस एक सौ पच्चीस पॉइंट का प्रॉफिट मतलब कि अगर हम सिर्फ एक लॉट में, मैं आपको मार्जिन में बताऊंगा कितना मार्जिन लगता है। अगर हम एक लॉट में ट्रेड कर रहे हैं बैंक निफ्टी के, ठीक है, और हमने लगभग एक सौ पच्चीस रुपये यहाँ पे कलेक्ट किए, तो जो हमारा प्रॉफिट हुआ लगभग अठारह सौ पचहत्तर रुपये के आसपास हुआ। अब ये डिपेंड करता है कि आप किस टाइम या प्रीमियम का रेट या आईवी जो है वो कितना चल रहा है। अगर आईवी हाई होगी तो प्रीमियम आपको महंगे मिलेंगे, उस टाइम आपका जो प्रॉफिट है वो थोड़ा सा बढ़ सकता है, लेकिन उसके अकॉर्डिंग रिस्क भी जो है वो ही बढ़ सकता है, ठीक है। तो लगभग दो हज़ार के आसपास आपका प्रॉफिट बना, ठीक है, इंट्राडे के बेसिस पे सेफ प्रॉफिट बना। दूसरी चीज़ देखो, एक तो आपका एग्जिट का तरीका ये हो गया। दूसरा, जैसे हमने जो पोजीशन बनाई है, हमने जो बाई सेल किया है बयालीस हज़ार आठ सौ एंड बयालीस हज़ार छः सौ का पुट, ठीक है, ये कॉल हमने सेल किया है यहाँ पे एंड ये हमने पुट सेल किया है यहाँ पे, ठीक है, पुट सेल किया है। बाई चांस अगर मार्केट इसके ऊपर निकलती है और पंद्रह मिनट, ठीक है, पंद्रह मिनट इसके ऊपर सस्टेन कर जाती है, जो आपने स्ट्राइक प्राइस चूज़ कर रखा है इसके ऊपर पंद्रह मिनट सस्टेन कर रखी है, करती है, तो उस वाले लैग को, यानी कि अगर कॉल ऊपर की तरफ कॉल की साइड निकल रही है तो कॉल वाले को आप स्क्वायर ऑफ कर दोगे, यानी इस पोजीशन को क्लोज कर दोगे, पुट वाले को आप रहने दोगे, ठीक है, पुट वाले को आप रहने दोगे कब तक, जब तक ये दस रुपये के आसपास नहीं आ जाता, ठीक है। बड़ी तेज़ी से आएगा, अगर ये ऊपर निकलता है तो ये जो पुट है बड़ी तेज़ी से गिरेगा, दस रुपये के आसपास जैसे आते हैं वहाँ पे एग्जिट कर जाओगे, ठीक है। दूसरा, अगर ये नीचे की तरफ आता है, मान लो ये नीचे की तरफ मार्केट आ जाता है, इसके नीचे पंद्रह मिनट सस्टेन करता है, ठीक है, पंद्रह मिनट अगर इसके नीचे सस्टेन करता है तो वहाँ पे आप इस पुट को काट दोगे और इस कॉल को रहने दोगे, और इस कॉल को कब बुक करोगे, जब ये दस रुपये के नीचे आ जाएगा तब वहाँ पे आप इसको बुक कर लोगे, ठीक है। तो ये इसमें एक एग्जिट का दूसरा तरीका है जो आप यूज़ कर सकते हो। इससे आपको क्या होगा, देखो अगर आप एक लैग को बुक कर दोगे, मान लो मार्केट ऊपर की तरफ निकल रही है एंड आप कॉल को बुक कर दोगे, तो जो लॉसेस आपके होने वाले हैं इसमें उससे आप बच जाओगे एंड प्रॉफिट जो है पुट जो पुट साइड का जो है वो आपको प्रॉफिट दे जाएगा। तो ये एक नो लॉस स्ट्रेटजी भी आपकी बन जाएगी, ठीक है। नो लॉस स्ट्रेटजी, देखो ऑप्शन सेलिंग लोग क्यों करते हैं ज़्यादातर, क्योंकि उनकी पोजीशन जो होती है, ठीक है, पोजीशन जो होती है वो हैज हो जाती है। यानी अगर एक तरफ उनको लॉस दिख रहा होता है तो दूसरा जो लैग होता है, ठीक है, लैग का मतलब होता है जैसे हम कॉल एंड पुट को सेल करते हैं, ठीक है, तो इसको हम लैग कहते हैं। तो अगर एक लैग जो है आपको लॉस दे रहा होता है तो दूसरा जो लैग है वो आपको उस लॉस को कवर कर जाता है। इसलिए बहुत सारे जो ट्रेडर्स हैं वो ऑप्शन सेलिंग करना प्रेफर करते हैं, ठीक है। अब सिर्फ एक यही स्ट्रेटजी नहीं, एक और स्ट्रेटजी है और वो स्ट्रेटजी जो है मैं अभी बैक टेस्ट कर रहा हूँ। अगर आप देखोगे ये ऑप्स्ट्रा पे है और ये पोजीशन मैंने कई दिन पहले बना रखी थी और इसमें अभी लगभग अगर आप चेक करोगे, ठीक है, अभी मार्जिन की भी बात करेंगे, ये अभी चेक करोगे तो लगभग इसमें छः हज़ार चार सौ अस्सी के आसपास का प्रॉफिट हो रहा है। ये ऑप्शन मैंने सेल किया था दो सौ तिरपन में, ये एक सौ तिरानवे में, अभी जो प्राइस चल रहा है वो ये चल रहा है। यानी अगर आप देखोगे तो दोनों में ही प्रॉफिट हो रहा है, इसमें भी प्रॉफिट हो रहा है एंड इसमें भी प्रॉफिट हो रहा है। तो ये वाली पोजीशन किस तरीके से क्रिएट करते हैं ये मैं कुछ दिनों में ज़रूर वीडियो अपलोड करूँगा, जब ये थोड़ा सा और जो है इस पर श्योरिटी मिल जाएगी, ठीक है। फिलहाल के लिए ये जो स्ट्रेटजी है आप इस चीज़ का यूज़ कर सकते हो। बात कर लेते हैं इसमें मार्जिन कितना लगने वाला है। तो अगर आप एक कॉल, ठीक है, एक कॉल एंड एक पुट को सेल करते हो, ठीक है, एक पुट को सेल करते हो तो जो आपका मार्जिन लगेगा लगभग 95,000 के आसपास लगेगा, ठीक है। ऑप्शन सेलिंग में मार्जिन जो है थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, इसलिए ज़्यादातर जो ट्रेडर्स हैं वो ऑप्शन बाइंग प्रेफर करते हैं, ठीक है। ऑप्शन बाइंग प्रेफर करते हैं क्योंकि ऑप्शन बाइंग में आपका प्रीमियम जो होता है, जो मार्जिन लगता है वो काफ़ी कम होता है, पाँच से दस हज़ार में भी आप ट्रेड कर लेते हो। लेकिन ऑप्शन बाइंग में सबसे बड़ी दिक्कत है, अगर मार्केट ट्रेंडिंग रही, ठीक है, चाहे डाउन साइड हो चाहे अप साइड हो, तो ही आपका प्रॉफिट बनता है। लेकिन ऑप्शन सेलिंग में अगर मार्केट साइडवेज भी हो जाती है तो भी आपका प्रॉफिट बन सकता है, ठीक है। और अगर मार्केट ट्रेंडिंग भी होती है तो आप क्या कर सकते हो उस केस में, जिस लेग को सेल कर रखा है अगर मार्केट उस साइड निकल रही है उस, आ, उस लेग को आप स्क्वायर ऑफ कर सकते हो और जो नीचे का लेग है वो आपको प्रॉफिट देता जाएगा, ठीक है। तो ये एक बढ़िया चीज़ है ऑप्शन सेलिंग का, जिसको आप ट्राई कर सकते हो, इस स्ट्रेटजी का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इसके बेसिस पे अगर आप देखोगे तो प्रीमियम जो है पूरी तरह से ख़त्म हो गए, ठीक है। जिस ये इसमें सेटअप में सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर मार्केट ने कोई important resistance and support create कर रखा है और उसके बीचों बीच कहीं ओपनिंग हो रही है तो चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं कि मार्केट उसी के बीच जाके कहीं क्लोज कर जाए एक्सपायरी के दिन। जो भी प्रीमियम्स होंगे इसके और इसके जो भी आपने सेल कर रखे हैं वो डेफिनेटली ज़ीरो के आसपास होने वाले हैं। तो यहाँ अगर आप देखोगे तो लगभग डेढ़ सौ पॉइंट्स का एक प्रॉफिट बना, जो कि आपके लगभग होते हैं बाईस सौ पचहत्तर, बाईस सौ बाईस सौ सत्तर, बाईस सौ पचहत्तर के आसपास, ठीक है। तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट जो है आप इस स्ट्रेटजी का यूज़ करके बना सकते हो, ठीक है। तो इसके बेसिस पे अभी भी कोई डाउट रहता है तो डेफिनेटली आप मुझे पूछ सकते हो। So okay guys, we will meet in next video. Till then good bye, thanks for watching guys.